Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कलिंग कहाँ स्थित है तथा कलिंग युद्ध का वर्णन। ठीक है, तो ये वीडियो देखने से पहले आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays को Subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी इस चैनल पे मिल सके। और कलिंग के बारे में पढ़ने से पहले बता देना चाहती हूँ कि अशोक मौर्य के बारे में हमने पहले काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो प्लेलिस्ट में जाके आप अशोक के बारे में हमारे वीडियोस देखिएगा, आपको महत्वपूर्ण सूचनाएँ वहाँ से मिल जाएंगी। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं कलिंग कहाँ स्थित है। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के बाद अपने पिता एवं पितामह की दिग्विजय की नीति को जारी रखा। इस समय कलिंग का राज्य मगध साम्राज्य की प्रभुसत्ता को चुनौती दे रहा था, दे रहा था। ठीक है, कलिंग को महापदमनंद ने जीतकर मगध साम्राज्य में मिला लिया था। तो मगध साम्राज्य के बारे में भी हम काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के समय में यह अवश्य ही मगध के अधिकार में रहा होगा, क्योंकि हम यह स्वीकार नहीं कर सकते कि च-, कि चंद्रगुप्त मौर्य जैसा वीर तथा महत्वाकांक्षी शासक जिसने यूनानियों को पराजित किया एवं नंद-, नंदों की शक्ति का उन्मूलन किया, कलिंग की स्वाधीनता को सहन कर सकता। ठीक है, ऐसी स्थिति में यही मानना तर्कसंगत लगता है कि बिंदुसार के शासनकाल में किसी समय कलिंग ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी। अशोक तथा अशोक जैसे महत्वाकांक्षी शासक के लिए यह असहनीय था। रोमिला थापर का विचार है कि कलिंग उस समय व्यापारिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण राज्य था तथा अशोक की दृष्टि उसके समृद्ध व्यापार पर थी। अतः अपने अभिषेक के आठवें वर्ष अर्थात दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में उसने कलिंग के विरुद्ध युद्ध छेड़ दिया था। कलिंग का प्राचीन राज्य वर्तमान दक्षिणी उड़ीसा में स्थित था। ठीक है, तो कलिंग का प्राचीन जो राज्य था वह कहाँ पर था? वर्तमान में दक्षिणी उड़ीसा में। कलिंग युद्ध तथा उसके परिणामों के विषय में अशोक के तेरहवें अभिलेख से सूचना प्राप्त होती है। क्वेश्चन कई बार आता है कि कलिंग युद्ध तथा उसके परिणाम के विषय में अशोक के कौन से अभिलेख से सूचना प्राप्त होती है, वो उसका तेरहवां अभिलेख। इससे स्पष्ट होता है कि यह युद्ध बड़ा भयंकर था, जिसमें भीषण रक्तपात तथा संहार, नरसंहार की घटनाएं हुई। अंततः अशोक इस राज्य को जीतकर अपने साम्राज्य में मिलाने में सफल रहा। तेरहवें शिलालेख में इस युद्ध के भयानक परिणामों का इस प्रकार से उल्लेख हुआ है। देखिएगा क्या-क्या परिणाम हुए थे कलिंग युद्ध के।
तो कलिंग युद्ध के परिणाम निम्नलिखित थे। इसमें एक लाख पचास हजार व्यक्ति बंदी बनाकर निर्वासित कर दिए गए। एक लाख लोगों की हत्या की गई तथा कई लोग मारे गए। युद्ध में भाग न लेने वाले ब्राह्मणों, श्रमणों, गृहस्थियों को अपने संबंधियों के मारे जाने से बहुत कष्ट हुआ। अशोक ने इस भारी नरसंहार को स्वयं अपनी आंखों से देखा तो उसको बहुत दुख हुआ। इस प्रकार एक स्वतंत्र राज्य की स्वाधीनता का अंत हुआ। कलिंग मगध साम्राज्य का एक प्रांत बना लिया गया तथा राजकुल का कोई राजकुमार वहां का उपराजा अर्थात वाइसराय नियुक्त कर दिया गया। किसी को कर दिया गया वहां का उपराजा नियुक्त। कलिंग में दो अधीनस्थ प्रशासनिक केंद्र स्थापित किए गए। उत्तरी केंद्र राजधानी थी इसकी तोसली तथा दक्षिणी केंद्र इसकी राजधानी थी जौगढ। ठीक है, तो कलिंग में दो अधीनस्थ प्रशासनिक केंद्र कौन कौन से स्थापित किए गए? उत्तरी केंद्र और दक्षिणी केंद्र, जिसमें उत्तरी केंद्र की राजधानी थी तोसली और दक्षिणी केंद्र की राजधानी थी जौगढ। कलिंग ने फिर कभी स्वतंत्र होने की चेष्टा नहीं की। मौर्य साम्राज्य की पूर्व सीमा बंगाल की खाड़ी तक विस्तृत हो गई। यह कलिंग युद्ध का तात्कालिक लाभ था। ठीक है, तो कलिंग युद्ध का तात्कालिक लाभ क्या हुआ कि जो मौर्य साम्राज्य है उसकी पूर्वी सीमा बंगाल की खाड़ी तक विस्तृत हो गई थी। ठीक है, परंतु कलिंग युद्ध की हृदय विदारक हिंसा एवं नरसंहार की घटनाओं ने अशोक के हृदय स्थल को स्पर्श किया और उसके दूरगामी परिणाम हुए। कलिंग युद्ध पर टिप्पणी करते हुए हेमचंद्र रायचौधरी ने लिखा है कि मगध तथा समस्त भारत की इतिहास भारत के इतिहास में कलिंग की विजय एक महत्वपूर्ण घटना थी। इसके बाद मौर्यों की जीतों तथा राज्य विस्तार का वह दौर समाप्त हुआ जो बिंबिसार द्वारा अंग राज्य को जीतने के बाद से प्रारंभ हुआ था। इसके बाद एक नए युग का सूत्रपात हुआ और यह युग था शांति, सामाजिक प्रगति तथा धार्मिक प्रचार का। ठीक है, यहीं से सैन्य विजय तथा दिग्विजय का युग समाप्त हुआ तथा आध्यात्मिक और धम्म विजय का युग प्रारंभ हुआ। देखिएगा, इस युद्ध के बाद से प्रारंभ होता है आध्यात्मिक और धम्म विजय का युग। ठीक है, इस प्रकार कलिंग युद्ध ने अशोक के हृदय में महान परिवर्तन उत्पन्न कर दिया। उसका हृदय मानवता के प्रति दया एवं करुणा से उद्वेलित हो गया तथा उसने युद्ध कार्यों का न करने की प्रतिज्ञा की। अशोक ने यह प्रतिज्ञा की कि मैं अब से कभी भी युद्ध नहीं करूंगा। कलिंग युद्ध के बाद अशोक बौद्ध बन गया और उसने अपने साम्राज्य के सभी उपलब्ध साधनों को जनता के भौतिक एवं नैतिक कल्याण में बांट दिया। तो हमने पढ़ा कलिंग के युद्ध के बारे में, उसके परिणामों के बारे में, और इसमें से एक न क्वेश्चन पक्का आपको एग्जाम में मिलेगा। तो इसी प्रकार से हमारे वीडियोज़ आप देखते रहें। ये वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।